हमारे यूटुब चैनल में आप लोगों का हर्दिक स्वागत है अगर आप लोग स्वास्त के साथ जुड़े रहना चाहते हैं तो हमारे साथ जुड़े रहे और स्वास्त लाब लेते रहे चुकि मैं जो भी आप लोगों के साथ सेर करता हूं वो बिल्कुल हकीकत होती है में बताएं ताकि हमारे साथ कि भी उसका लाब अच्छे तरीके से ले सके तो देखिए इस वीडियो का बहाने का कि आप लोगों से मैं स्वास्त संबंदी कुछ बाते करूंगा और साथ ही साथ मैं अपने सरीर का मसाज भी करूंगा बीच-बीच मैं आप लोगों को तो हम अपने सरीर को सरसू का तेल का मैं सिंपली सभी के घर में होते हैं तो सरसू का तेल सबसे अच्छा होता है हमारे नजर में कि मसाज के लिए जो जेनरल सभी लोग के पास उपलावध होता है तो इस तेल से मैं अपने सरीर का पूरा अच्छे तरीके से और श्नान से प सब्सक्राइब कर रहा हूं तो इस उंगलियों का मेरा देखना यह है कि हमारे सभी उंगलियां सही तरीके से वर्क कर रहे हैं एक बार आप उसको चला भी लीजिए मसाज के दौरान मैं इतना टाइम इसलिए लगा रहा हूं आप लोगों को समझाने के लिए लेकिन मैं मैं मै मसाज करूंगा तो मैं इसे तेजी के साथ 20 मसाज को इसी थ्रोट के साथ मैं इसको कर शकता हूं सिर्प समझने की बात है क्योंकि जो भी अब हम लोग तो चाहते हैं कि आप लोग को समझा पाऊं बटे समझना और मैं समझना तो जो रुसादक समझ जाते हैं वो इसका काने की कोशिस कर रहा हूं कि इस तरह की सोच से कि मैं हमारे यहां के सारे सेल मजबूत हैं अच्छे हैं यह अच्छे काम कर रहे हैं चुकि आपका सरीर है और आप जैसा सोचेंगे वैसा ही आपका सरीर बनेगा तो इस थोट के साथ कि हमारे यह उंगलियां अच्छे हैं इ इतने इंके मुवमेंट होने चाहिए इस उमलियों का मुवमेंट में बना रहा हूं अब दीर दीर हम एड़ी के तरफ आते हैं यह और पूरे इस चीज को इस पॉइंट को दबाते हुए थोड़ा सा मसाज करेंगे अच्छे तरीके से और यह आपके उपर नेवर करता है कि अप सौंसों का कितना ध्यान रागते हैं अगर आप थ्यान रखते हैं तो आपके लन्स भी-स से मजबूत होते रहे और साथी साथ मसाज होता रहेगा तो यह आप मसाज करते रहेंगे इस प्रकार से माली जे स्वास्वों के साथ हम गोल लिया आप लोगों को तो कैसे करेंगी हम स्वास्वों को छोड़ते जाएंगे इसको मैं तेजी के साथ भी कर सकता हूं में यह सब में अचाहिए की जहाँ जहां मेरे हात लग रहे हैं वहां वहां एक उर्जा एक सकती आ रही है और सही में वहां लंबे स्वास्वों के साथ लिजन ही olması इतनी अच्छा ही हो जाएगी कि सारे सेल आपके अपने अपने मेट्रो कांडिया में वह स्टूर करना शुरू कर देंगे वह सुर्जा को तूस्त मतलों कि थ्रॉट के साथ कि हमारे सारे सेल एक्टेव हैं सारे सेल हमारे जितना जीन से जो भी आप कह सकते हैं तो सारे चीज ह यहां नहीं पढ़ा लिखा हुआ इंसान हो लेकिन इतना तो समझ है कि हम अपने शरीर के बारे में हम अच्छा सोचे हमारे त्वचा के अंदर में जितने भी अमारी इस पैर के अंदर जितने सेल हैं वह सही हो चुकि मेरा उस असपर्स जहां पे जिस जगह में है वही चीज मेरा आएगा कि मेरे अपने पैरों का मसाज अच्छे तरीके से कर रहा हूं घुटने का मसाज मैं बहुत अच्छे तरीके से कर रहा हूं और स्वासों के साथ कर रहा हूं स्वासों के साथ कैसा करना है आप लोगों को मैं बताता ही रहता हूं और बता भी रहा हूं कि स्वा लोग करते थे मसाज के लिए समय लेकिन आज के भागदोर जवाली जिंदगी जो है ना इसमें किसी के पास वक्ती ही नहीं है कि मैं अपने शरीर का केर कर सकूँ लोग जो गाड़ियां तो घुमेंगे पचीस लाक वाली में लेकिन यह जो अनमूल शरीर है इसका कोई केर नह भी कर रहे हैं तो उसी थ्रॉट के साथ हम कर रहे हैं हमारा कहने कारते हैं कि यह सारी थ्रॉट के साथ आप मसाज को करते रहें और जहां जहां आपकी उंग्या जा रही है वहां वहां एक उर्जा उत्पन होते जा रहा है आपके हाथों में यह सक्ति है ऐसा भी मैसूस करे कि मेरे हाथ आप लोग को जिस तरह से हम बच्चे का केर करते हैं ना कि हमें ये बच्चा मेरा अच्छा हो उसके कहीं गंदे तो नहीं लग गया उसको कहीं कुछ हो तो नहीं किया कितना केर करते हैं हम अपने बच्चों का उसी तरह के हम अपने इस पैरों का भी केर करते और मेरा मसाज कितने टाइम का लगा इतना टाइम आप कम से कम जरूर लगाईएगा और जो लोग सोच रहे होंगे कि हम वीडियो को स्क्रॉल करके और आगे भाग जाते हैं तो हम समझ जाएंगे नहीं छोटी सी चीज है मसाज करने की चीज है कि हम अपने सरीर का देख रेक और आकी खिचाओ को वहां के जितने भी हमारे मूमेंट है उसको हम फीजयोत्रेपी के जैसा पूरी उंगलियों को पूरा अगे ले जाते हैं पूर महतूसों करते है इन पंजियों का खिचाओं महसूस करते हैं यह जितना movement करता है और जितना इसे करना चाहिए इतना अपनी समझ होने चाहिए कि इन पै रों को हम अच्छे तरीके से घुमा सके यहां कि जितनी वी निशनारी जो आपके सरीर से जुड़ी हुई है वो सारे इसी से निर्भर करती है कि आपके सरीर का moment जो parts पे care आप नहीं करेंगे वो निस्क्रिये होता चला जाएगा आप ये चीज मान लीजिए आप अपने सरीर का देखरेक कर रहे हैं अपने पैरों का कर रहे हैं कुछ गल्तियां ऐसी होती है कि जब ठोकर लगती है ना तब लोगों को समझ में आती है कुछ ठोकरे मुझे भी लगी है और इसके वज़ा से जो मुझे समझ आई है वो मैं आप लोग के साथ सेर करता रहता हूं क्यों गल्तियां आप लोग ना करो जो उसमें होसना गवाँ कहने का अर्थ है कि हमारा बॉड़ी आपको कोई सिंग्नल देता है एक एक सिंग्नल देता है कहीं छोटी सी दर्ध के ही होती है बस हमलोग क्या करते है फटाफट इंग्लिज दवाय या कोई ऐसा पेन के लग ले ले लेते हैं जिसके वज़किता है यहां gemaakt कर रहा है बद हमने क्या किया अरे होता है अजज मुआ नहीं दिया वो तो जैसे बच्चे अगर रोते हैं कि भाई तु बच्चे को समझना पड़ेगा, बच्चा को प्यास लगी है, या भूख लगी है, या क्या लगी है, इसलिए बच्चों के डॉक्टर भी बने, ताकि उनकी मनोदसा, उनकी एक्टिविटी से उनकी पकड़ पाएं कि बच्चे को क्या चाहिए, उसी तरह हमारा ही होना चाहिए, कि हमारे सरीर के लिए क्या जरूरी है, क्या लेना जरूरी है, इस प्रकार का थ्रॉट के साथ करते रहिए, तो हम कह रहे थे कि अगर बॉड़ी आपका कोई सिगनल देता है, तो उस सिगनल को दबाने के बजाए, जानने की कोसिस कीजिए, मेरे जितने भी सादक हमारे साथ जुड़े हुए है न वो सारी इस बात को जरूर ध्यान रखिएगा ये मतला हमारे वीडियो बनाने का ये की मकसद होता है कि कौन सी बात आपके दिल दिवान में मैं बैठा दूं और उसका स्वास्त कलाव आप ले सको मैं ये दिल से कह रहा हूं चुकि ये देखिए वीडियो बनाने का तो एक भाना था आप लोगों के साथ बात करने का मिलने का मेरा बहुत ही अच्छा लगता है और जितने आप लोगों का कॉमेंट आते हैं या लोग मुझे मिलते हैं जितने लोगों का मुझे मतलब हर तरीके से मुझे एक खुसी होती है आप कहीं न कहीं थोड़ी सी भी लाब अगर दिखती है तो उस चीज़ को दिल दिमाग में बैठाना है, तो देखिए अब नहाने से पहले अपने सरीर के लिए इतना वर्क भी कर रहा हूँ और साथ ही साथ आप लोगे साथ सेर भी कर रहा हूँ कि आप लोगी अपने सरीर का इस मां ने पीडली का केयर करें यहां के तमाम अस्थियां जितनी है बोन्सपर नसनाडी है उससे तरफ विसल्ब हमारा जो एक अस्पर सोह रहा है कि मैं तुह कर रहा हूँ मैं तेरा रख वाला हूं मैं तेरे को अच्छा मोमेंट्स के दورान ही इसका देख रेक होता है कि हमने हमारे टकने के पास है है कितने हमारे से कहां कहीं तो पेंट नहीं कर रहा, वहां वह– वह मुझी जैसे बिच्चर होता है तो बिच्चे बच्चर को मत चुपाईए हमने भी सुपाया है और उसका प्रिदाम आया लेकिन बोलते हैं कि वक्त से अगर समझ आ जाए लोगों को तो अपने को री बैक कर सकते हैं यह समझ जो मैं आज इतना आप लोगों के साथ मैं सेर कर रहा हूं लेकिन मैं कभी वीडियो में और भी बनाऊंगा तो आप लोगों को बताऊंगा कि वो ठोकर कौन-कौन सी होती है और किस ठोकर से अपने सरीर को बरबाद कर देते हैं लोग अपने सरीर का केर नहीं करते हैं अपने सरीर के सिगनल को नहीं समझते हैं आपका अगर सरीर कहीं सिगनल दिया है आपको सर्दी खासी ही क्यों ना हुआ है तो कम से कम हमारे सरीर के रूप प्रतिरुदक छंता को काम करने बहुत जारा लोग घबड आ stato है आगे वेस में आ SOD कर दें Cathy हमारा मानना है मैं ऐसा मांता हूं कि अगर वाडी हमारी इत हो रही है तो इसके पीछे मतलब गर्म हो रहा है हमारा सरीर स्वह करो कि मुझे मानना हो गाई कि हमाधे pole लगा हमारा सरीर क्यों हो रहा है हमारे उस सरीर में गर्मी आ रही है क्या कारण है हमारा सरीर ऐसा क्यों सिंगनल दे रहा है इस सब चीजों को आपको देखना होगा हमारा सरीर है इसका केर करते हैं तुकि शरीर गर्म हो रहा है इसका मतलब है कि बाहरी बैक्टरिया हमारे सरीर के अंदर में किया है और हमारे जो प्रतिरोधक छमता है उसको मारने के लिए हमारे अपने बॉडी को गर्म किया है कि ताकि हम वो बाहरी जो संक्रमन मेरे बॉडी के अंदर आया है उसे हम मार सको तो शरीर आपका प्रतिरोधक छमता आपका काम कर रहा कि हम जो इसो शरीर को गर्म करेंगे उस वा ऐको च्रवाम उख रही हैं तो आप समझें करेंकि नहीं इसी प्रकार का और वार्स को सी स्थ साफर INTERP Lac funktion करता रहेगा उसको सुला दीजिए गड़वड हो जाएगा मन से भी बहुत लोग तरस्त हो जाते हैं जैसे मैं बोल रहा हूं कि मैं मुझे ठोकर लगा मुझे ऐसा से कि मुझे ठोकर लगा लेकिन ठोकर के बाद हम समभलना तो है मुझे अगर फिर भी ना समझे उस ठोकर को जाने गारे ऐसा होता है फिर गड़वड फिर तो आपको तो फिर वो होस्पीटल के चक्कर लगाने होंगे और तकलीफ होगी वो अलग होगी यह आप समझ सकते हैं एलोपैथ हम बार बार कहते हैं कि बहुत राम बान की चीज है इमर्जेंसी के लिए अगर इमर्जेंसी है तो एलोपैथ ही एक सहारा है कि इमेडिटली हम जा करके और बचाओ कर सकते हैं लेकिन आपको बचाओ तो कर देती है लेकिन देख रेक तो आपको करना होगा अपने सरीर का वो आप मसाज से करते हैं योग से करते हैं प्रणायाम से करते हैं अभी मैं आप लोगों को स्वा रजाना हम बता रहा था कि सनासों को लेना फिपड़े में पूरी सनासों को बाहर छुटे देना उससे हमारे लंश क्या होते हैं कि मजबूत होते हैं और इस साथ ही हम लोग अपने मसाज्व भी कर रहे हैं इस प्रकार से पूरे मसाज करेंगे शरीर के आपने अच्छे से पैरों का मसाज में कर दिया पूरे जांक से लेकर कि अपने पैरों का लिया अपने ख़िचाओं को कर दिया इसके बाद हम जो सॉ कमर की तरह पाते हैं कि कि kya कमर और पेट की मसाज हम कैसे करेंगे तूर्स के लिए मुष्श अच्छे से तेषी लेकर के और पूरे अपने कमर और पेट की फी कि तह estos क Traλαma हैं यहां से मुलाधार चक्र लेकर के मनी फूर्फ चक्र तक आ جए उपर रन्हार चक्र तक इन सब चक्रों का वी ध्हान अगर आपको जानकरी है तो नियंक त 선생 का भी ध्हान करते हुए कि चक्र हमारे किस प्रकार से जग रहा है कर थो रहा हूं की एक सक्टि प्रधान कर रहा है उन सब सक्टियों को जगाने की आप सोच रहे है और उस दॉर्ट के साथ आप अपने बोडी को पूरे अच्छे तरीके से सारे सरीर के कोई भी जगा आपता छूपना नहीं चाहिए थोड़ा सा नाभी में भी तेल को अच्छे तरीके से लगा लेते हैं ताकि आपके नाभी के भी क्योंकि नाभी से बहुत सारी नसे जूड़ी हो इत्यों जैसे बच्चा पेट में होता है न तो वह सारी फ्रूट्स जितने भी खाने का पदार्थ है उसके अंदर की जितनी भी सक्तियां आती है उसके इन्हीं रास्तों से जाती है इसलिए बोलते हैं कि नाभी बहुत अच्छा है तो नाभी में जरूर तेल लगाईए राग को सोते समय भी लगाईए और सुबा में मसाज के समय भ बढ़ी आसा कि अपने गल गले का पास भी पूरे अपने इस जिगा में बहुत अच्छे से मसाज करें इसको इस तरह से मसाज करेंगे पूरे यह जितने भी नफ्स नाडिया हमारे शरीर के अंदर लगी हुए न यह सारे नफ्स नाडियों पे एक बार हाद जाना चाहिए वर सब जगतोचा पे आपके असपर्स हो जाने चाहिए खिचाव पूरा अभी जैसे उलियों का जो जितनी भी मुमेंट्स हैं उसको यह आप मसाज के दौरान भी सारा कर लीजिए कहने कि यह सारे सुक्ष भ्याम आप अपने दिंचरिया में अपने मतलब के बातरूम जाते स समय भी मसाज करके हम नहाएंगे अगर इस तरह का थोट रखते हैं और आपको पता है कि हम किस सोच के साथ और किस तरह से हम अपने सरीर का अपनी खिचाव डाल सकते हैं वहां के मांस्पेसियां वहां करें लिगामेंट्स को मैं एक मजबूती बेच सकता हूं इस खिचाव चिर जाराई है और देखिए उसी से लोगों को लाभ भी मिल रहा है बहुत लोगों के साथिका की समस्य आ जा रही एलफोर एलफाइव के जितने बहुत सारे पेसेंट एलफोर एलफाइव की नसे दवी हुई है डॉक्स ने भी बोल दिया कि जो इसको तो आपरेशन करना पड़ेगा और वैसे वैसे पेसेंट अगर रिवर्स करके और अपनी मस्ति सुख को बिल्कुल एक आगर करके अगर वो चाहते हैं कि हम अपने यह साटिका के दर्द को खतम कर सकते हैं बहुत अच्छे तरीके से लेकिन आपके लिए उसके लिए मेहनत करना होगा आपको प जो लोग जानते है न योग के बारे में और योग में जीना चाहते हैं न वोनों का जो tos हो जाता है नो to 24 hours कोई भी काम करेंगे और उसे पुर्ता अच्छे के लिए करेंगे तो आपके सरेर के लिए यह प्रकार का योग है आप बैठे हुए हैं जो काम कर रहे हैं आप काम करते करते भी अगर आपके सोच है कि हम अपना यडी को यहां पे हीप में लगा ले तो यह हमारा अच्छा सा मूमेंट्स बन रहा है हमारे पैर अर्चे से मुड गए हैं बहुत ऐसे लोग होंगे हमारे जितने भी इलाके में बहुत जगए यह तो के साथ मसाज करिए और आपके घुटने में आराम मिलेगा बहुत ज़्यादा आप जेसा सुचेंगी आपका सरीर वैसाई वैसाई काम करता चला जाएगा तो यह अभी देखिए हम पैरों का अपना पूरा खिचाओ जितना था करना मैं कर लिया अभी समय ना रहने क्यूंक क्योंकि वीडियो में बना रहा हूं आप लोगों को दिखाने के लिए कि कैसे कैसे हम मसाज करते जाते हैं अपने सरीर का और कैसे कैसे हम देख रेख अपने करते अपने बाजू का माली जमा बाजू का हम मसाज कर रहे हैं तो हमारे थ्रॉट्स होने चाहिए कि ऐसे मसाज क इस तरह के थ्लों कोक। कर लिए पूरा शरीर का अभी देखिए पीछे बहुत लोगों का हांथ पीछे नहीं पहुच पाता है तो हाथों में पीछे पहुंचाने के लिए कि हम मसाज का अपने खुद से अपने सरीर का मसाज बढ़िया सा कर शके तो देखिए अभी पीछे बहुत लोगों का हाथ यह से नहीं जा पाता है तो अपने सरीर का यह पूरा यह पूरा भाग देखिए अपना कोसिस कीजिए कि हम इस हाथ से पूरे जितना तक जाता है हमार पीछे का पॉर्षन में मशाज एक होता है तो इसको आप सही तरीके से कर दें यह पूरा देखिए करें तो बहुत अच्छा है पूरा यह गेच करके गर्दन को सीधा करके अपने पीछे वाली जो लीड की हड़ी है उसमें खिचाव एक महसूस करेंगी इसको थोड़ा सा पीछी की तरफ ले जा करके बढ़िया सा टून करेंगी इस हाथ से इतना हो गया तो फिर दूसरे हाथ करेंगी जतना हम नहीं जाता है कुछ लोगों का हाथ जिसे जाना मुस्किल हो जाता है लोगों को थोड़ा सा यह पूश अ पर और पीछे की बहीं होना चाहिए इसाना सरीर का आप जो इसमसाज करते रहे नहादे से पहले मसाज भी हमारा हो रहा और कौन सी बाते आप लोग के दिल में लगती है कॉमेंट करके जरूर बताईएगा कि हमारी कौन सी बात क्योंकि बहुत लोग मुझे बोलते भी है कि आपकी बाते जो है ना कोई-कोई दिमाग में बहुत जादा मुझे मतलब ये के रियेक्ट कर गई आपकी ये बात हम तो कई-साधकों से मैं पूछता था कि भाई हमारी कौन सी बात आप लोग को क्या ऐसी लग गई तो लोग बताते भी के आपकी ये सारी जो बता रहा थे आप वो बात हमारी दिल में लग गई बहुत ऐसे साधक होते तो आप लोग कुछ सी बात हमारी अच्छी लगी यह जरूर कॉमेंट करिएगा कि हमें मुझे अच्छी लगी और मैं योग करूंगा या योग करूंगी जितने भी बड़े छोटे बड़े जितने भी जो लोग देख रहे हैं अभी देखे धीरी धीरा करके में धीरी दीरी जितना होता हैbasat अपने शरीर मسم क्या सब्सक्राइब कर्णा हुआ दूसे लोग मöhiamoय लुगों इसा यह लुग अज्य कल आऻ। हम अधर करों आज हो आज वरसुन ते यह Uhum करके हम इसका गाल का गाल के लिए कि ताकि यह हमारे सही रहे तो मुझ में हवा भर लेजिए कि इस प्रकार से अपने चेहरे का मसाज करें पूरा ताकि यहां के सारे जितने सेल हैं उस सारे सेल आपके हो जाए और वहां के आपके सारे जितने भी सेल जब बढ़िया काम करेंगा तो आपके सरीर के अपने कान को इस प्रकार से बढ़िया सा रगड लीजिए ऐसे पूरा उपर निची जितना भी है बालों के लिए भी पूरा ऐसे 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 जितना भी आप कर सकते हैं पूरा मसाज बढ़िया सा यह आ तो श्रीर के पूरा चहरी के ऊपर में आप मसाज करने में आपके ब्लड शर्कुलेशन पर तेज हो जाता है तो अभी देखिए हमारे गले से आप लोग को थोड़ा समझ में आएगा बहुत लोग नहीं समझ पाते हैं, एक छोटी से नस में अगर प्रॉब्लम आ जाएगी न, शरीर हमारा सिगनल देता है, लेकिन हम समझ नहीं पाते हैं कि कहां से ब्लोकेज हो रही है, कहां हमारे परिशानी है, कुछ लोग बोलते हैं जुन-जुनी हो रहा है जी पैर में, कुछ बोलते हैं हमारे खड़ा ही नहीं हो पा रहा हूं, चली नहीं पा रहा हूं, इस परकर कि तमाम समझ से आएं आती हैं, हर लोगों के साथ, तक्रिबन लोग के, अगर बच्चे आज कल की युवा, अगर हमारी इन बातों को समझ जाए, तो समझ ये कि वो आने वाले ट आन्षों के साथ था, इस मसाज को कर लें पूरे बॉड़ी के में और ऐसा थौट रह लें, कि आपके सरीर में एक हिलिंग का काम हो रहा हुआ, किसी भी तरह का कूई भी समझ से आपके, उस मसाज के दरान हम आपको ठीक कर रहा हूं, मैं आपको केर कर रहा हूं, कैसे बाब तो हेलो करो, आप क्या घर रहे हूं, अगर कोई तकली पूर रहे हैं, अरे बाइग, क्यों, कोई गल्पी हो रहे हैं, तो बताओ, समझ में आएगा, आप उसके बारे में जानने की कुछिस करोगे, यह हैलो क्यों बॉल रहा है, यह रो क्यो रहा है, आप उससे क्या मांग और नूसी क्या दे अब झैल मांग रहा है आप उसको जो सो कारबन डाई सन और लिए जनु कि जानू कि की कमी हो रही कुछ चीज के लिए फिर हम योग करेंगे आसन करेंगे कुछ आयरुवेदिक चीज खाएंगे बहुत सारे हमारे जड़ी बुटी भी है जिस जो कारगर होते हैं मसाज सबसे बढ़िया तानायाम हो गया मसाज हो गया कुछ आसन हो गया यह अपने को आना चाहिए सभी लोगो को मालू होना चाहिए और जितना होता है उतना ही करना चाहिए हम अपने खिचाओ को भी ना बनाएं दिखें मसाज तो हमारे तक्रिबन हो गया हम मसाज करने की कोई लिमिट नहीं है आपके पास जितना समय है उस समय में आप अच्छे से अच्छे मसाज अपने सरीरों कर द मेरा शरीर एकदम कहेगा, हैपी हैपी बोलेगा, करके देखना, सही बता रहा हूं आप लोगो, कि एक बार ऐसा मसाज आप लोग जरूर करके देखना, पूरे शरीर का, क्योंकि आज लोगों को समय नहीं है, फड़ा पड़ गए, बातरूम में गए, नहाए, दो के निकल हाँ, हाँ, हालो, हाँ, बुलिए, सिर्ल ले, ठीक है, रखिए, इसके बाद जो है, हम अपने गले में देखिए, कि बहुत सारी यहां की जितनी भी नस नडिया जूड़ी हुए, यहां आप देख सकते हैं, मसाज के दुरान भी आप करकर देख सकते हैं, जब कि हमारा सरीर है, आपको जहां जहां जाए, हर जितनी भी, जितनी भी चीज आप महसूस कर सकते हो, अपने नस नारियों को, उतना महसूस करने की कोशिश कीजिए, कि आपके नस नारिया कितनी है, थोड़ा साबी देखिए, नस वासों के हिच करके भी, हम यह नसों को दिखा रहे हैं तो आपको दर्द बनाता है और उस दर्द में आप परिशान होते हैं तो दिखेंगे इस तरह से पूर्णी सरीर का हम मशाज कर लेते हैं इसके बाद अश्नान करते हैं तो अश्नान करने की एक ताज़्गी आप लोग को अच्छा लगेगा अगर यह विडियो आप लोगों अच्छा लगा हो तो दुसरे भाई वहनूं के पास भी पहुचाईए ताकि इसका लाब सभी लोग लें अपने सरीर पे सभी लोग केर करें और अपने सरीर का मसाज सभी लोग करें समय निकाल करके जितना ही समय मिलता है आप नहीं करते कि आप आदा घंटा करो एगंटा करो खोटा सा सरसरी निघास एक हर हर ऊन्फल होという पे बालों पे गुटनों पे होनियों पे पिल्लियों पे हर जर्ण मतलब आपके ऊपर에 असपर्स हो जाय सरीर में और तेल का सक्टिव आजाती है इतन है यह सब अच्छे हो जाते हैं किस We got it is जिस थ्रोट के साथ आपको काम करने हैं जैसा धीविया का सरीर हो पूरे सरीर का अच्छे तरीके से आप मेरे कहने से मसाज जरूर कीजिए विडियों अच्छे लगी हो तो दुछे लोगों के साथ सहर कीजिए ताकि जोसे इसका लाव समी लोग उठाए और उस पार्त में आ पर बाव हो